अयोध्या में बनने जा रहे हिंदुओं की आस्था के सबसे बड़े प्रतीक राम मंदिर के निर्माण के लिए फतेहाबाद से 55 लाख रुपए का चंदा एकत्रित करके भेजा जाएगा। 55 लाख रुपए चंदा एकत्रित करने के लिए गुरुवार को फतेहाबाद के राम सेवा समिति धर्मशाला में विभिन्न हिंदू संगठनों, साधु संतों और जिले के प्रबुद्ध नागरिकों की बैठक आयोजित हुई। बैठक में निर्णय लिया गया कि विश्व हिंदू परिषद, बजरंग दल और अन्य हिंदू संगठनों के कार्यकर्ताओं सहित सभी राम भक्त खंड स्तर पर गांव-गांव और घर-घर जाकर राम मंदिर के निर्माण के लिए चंदा एकत्रित करेंगे। इस फैसले के बारे में जानकारी देते हुए विश्व हिंदू परिषद और बजरंग दल के जिला संयोजक प्रवीण भारतीय ने बताया कि अयोध्या में बनने वाला राम मंदिर न केवल भारत के लोगों की आस्था का प्रतीक है, बल्कि देश विदेश में रहने वाले करोड़ों हिंदुओं की आस्था का प्रतीक है। इसलिए हर राम भक्त की ओर से कुछ न कुछ योगदान राम मंदिर निर्माण में होना जरूरी है। इसी को मद्देनजर रखते हुए फतेहाबाद में हुई प्रबुद्ध नागरिकों, साधु संतों और हिंदू संगठनों के कार्यकर्ताओं की बैठक में यह निर्णय लिया गया है कि 55 लाख रुपए फतेहाबाद जिले की ओर से राम मंदिर निर्माण के लिए योगदान भेजा जाएगा और इसके लिए जिले में चंदा एकत्रित करने का अभियान चलाया जाएगा।
अभी आज ये है विश्व हिंदू परिषद बजरंग दल के नेतृत्व में श्री राम जन्मभूमि निधि समर्पण अभियान है, जो ये पूरे देश भर में जो चलाया जा रहा है, उस विषय को लेकर आज यहाँ जिला फतेहाबाद की जो है बैठक हुई है, जिस बैठक में सारे जो समाज के जो प्रबुद्ध लोग, साधु संत और सभी जो राम भक्त इस बैठक में शामिल हुए हैं। अभी जो जिला फतेहाबाद ने जो अभी योजना बनाई है, उस जिला फतेहाबाद ने अभी 55 लाख रुपए के जो है योजना बनाई है, जो यहाँ से इकट्ठा करके सभी राम भक्तों से वहाँ श्री राम मंदिर निर्माण हेतु वहाँ भेजा जाएगा।